नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
महाराष्ट्र के कई जिलों में कोरोना के मरीजों की अधिक संख्या के कारण प्रतिबंध लगाया गया है, इसीलिए इस वर्ष धम्म चक्र प्रवर्तन दिवस समारोह टाला गया। हालांकि वैक्सीन की दो खुराक लेने वालों को फिलहाल दीक्षा भूमि में दर्शन के लिए प्रवेश दिया जा रहा है। दीक्षा स्थल पर आने वाले अनुयायियों का स्वागत है, लेकिन उन्हें कोरोना से अपनी सुरक्षा के लिए कोविड प्रोटोकॉल का पालन करना होगा। नागरिक प्रशासन को अनुशासन बनाए रखने में मदद करे, ऐसा आह्वान राज्य के ऊर्जा मंत्री और पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने किया। धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस के उपलक्ष्य में गुरुवार को उन्होंने भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पवित्र अस्थि कलश को अभिवादन किया। बाद में उन्होंने मीडिया को बताया कि इस वर्ष धम्मचक्र प्रवर्तन दिन समारोह नहीं होगा। इस संबंध में संपूर्ण महाराष्ट्र में संदेश गया है, लेकिन लगातार दूसरे वर्ष भी यह समारोह नहीं होने के कारण अनेक अनुयायी दीक्षा भूमि पर पहुंचने की संभावना है। तथापि कोरोना के प्रकोप के दौर में आए इस समारोह में स्वयं सुरक्षा के लिए कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें, भीड़ को टालें, वरिष्ठ नागरिक, छोटे बच्चों को जहां तक संभव हो साथ नहीं लाए और प्रशासन को सहयोग करें। डॉक्टर राउत ने इससे पहले परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर स्मृति समिति के सदस्यों के साथ समीक्षा बैठक की। पुलिस स्टेशन कलमेश्वर की सीमा में गोंड खैरी परिसर के पारडी बेड़े पर कुछ लोगों ने अवैध रूप से महुआ शराब बनाने के लिए बड़े पैमाने पर महुआ फूल का संग्रह कर शराब बनाने की सामग्री लाकर कई गांवों में अवैध शराब की भट्टियां तैयार कर ली है। इन हाथ भट्टियों के माध्यम से प्रतिदिन बड़ी मात्रा में कच्ची महुआ शराब तैयार कर Nagpur ग्रामीण व शहर में आपूर्ति की जा रही है। ऐसी जानकारी मिलते ही पुलिस अधीक्षक विजय कुमार मगर ने अपने अधिकारियों को शराब के अड्डे नष्ट करने के आदेश दिए थे। यह आदेश मिलते ही प्रभावी कार्रवाई करने के लिए सावनेर के उपविभागीय पुलिस अधिकारी अशोक सरंभलकर के नेतृत्व में पुलिस निरीक्षक अनिल जिट्टावार और थानेदार आसिफ राजा शेख के अधीनस्थ पुलिस अधिकारी तथा पुलिस मुख्यालय के आरक्षी आरसीपी पथक सहित करीब 100 पुलिस जवानों का विशेष पथक तैयार कर पारधी बेड़े पर चल रहे शराब अड्डों पर छापामार कार्रवाई की गई। विशेष पथक के पुलिस जवानों ने बड़े पैमाने पर हाथ भट्टी नष्ट की। पारधी बेड़े से 18,560 लीटर महुआ फूल सड़वा कच्चा रसायन, 1005 लीटर गावटी हाथ भट्टी दारू व अन्य सामग्री सहित कुल ग्यारह लाख इक्यासी हजार चार सौ रुपए का माल जब्त किया गया।
विदर्भ की तरह लाख व्यापारियों की शीर्ष व अग्रणी संस्था नाग विदर्भ चैम्बर ऑफ कॉमर्स के पदाधिकारियों ने अध्यक्ष अश्विन मेहाड़िया का जन्मदिन केक काटकर हर्षोल्लास के साथ मनाया। चैम्बर के पदाधिकारियों की ओर से चैम्बर वरिष्ठ उपाध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा ने अश्विन मेहाड़िया का शॉल पहनाकर सम्मान किया तथा पुष्पगुच्छ देकर उन्हें जन्मदिवस की हार्दिक शुभकामनाएं दी तथा ईश्वर से उनके निरोगी स्वास्थ्य तथा दीर्घ आयु हेतु प्रार्थना की। अध्यक्ष अश्विन मेहाड़िया ने चैम्बर के सभी पदाधिकारियों को उनकी शुभकामनाएं स्वीकार करते हुए धन्यवाद दिया एवं कहा कि हमेशा व्यापारी हितों के लिए कार्य करने हेतु सदैव तत्पर रहेंगे। इस अवसर पर चैम्बर के सर्वश्री उपाध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा, फारूक भाई अकबानी, कोषाध्यक्ष सचिन पुनियानी, सह सचिव शब्बार शाकिर, स्वप्निल अहिरकर व जनसंपर्क अधिकारी राजवंत पाल सिंह तुली उपस्थित थे। उपरोक्त जानकारी प्रेस विज्ञप्ति द्वारा उपाध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा ने दी। आदर्श बहुउद्देशीय शिक्षण संस्था द्वारा संचालित आदर्श महिला मंच की महिलाओं ने गुरुवार को शुक्ला नगर स्थित शिव मंदिर में नवरात्रि नवमी के शुभ मुहूर्त पर नौ कन्याओं का पूजन कर उन्हें बड़े ही सम्मान के साथ भोजन कराया। कन्याओं की पूजा बड़े ही धूमधाम से की गई। सभी कन्याओं को भेंट स्वरूप पढ़ाई लिखाई की सामग्री आदर्श महिला मंच द्वारा प्रदान की गई। महिलाओं द्वारा मंदिर में आरती करवाई गई और मां अम्बे की ओटी भरी गई। सभी महिलाओं ने हल्दी कुमकुम लगाया। नौ कन्या पूजन के समय मंदिर प्रांगण में भक्तों में उत्साह देखा गया। आदर्श महिला मंच की महिलाओं ने सभी अतिथि महिलाओं को चुनरी भेंट स्वरूप देकर सम्मान किया। नवमी के शुभ अवसर पर आदर्श बहुउद्देशीय शिक्षण संस्था के संस्थापक तथा सचिव ज्योति द्विवेदी, आदर्श महिला मंच की मीना तिवारी, सुधा उपाध्याय, सुषमा पारकर, पल्लवी जोशी, दीपा कानाबार, रेखा भोंगाड़े, कौशिकी द्विवेदी, आदर्श द्विवेदी, मनीष पार्थ जोशी, मंदिर समिति के शालिकराम मेहर परिवार सहित अनिल पटनाहा, गौरव मिश्रा, राम अवतार अग्रवाल, मनीष त्रिवेदी एवं संस्था के पदाधिकारी उपस्थित थे। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत Nagpur के सिविल लाइन स्थित नवीन सचिवालय भवन में स्थित केंद्रीय एकात्मिक कीट व्यवस्थापन केंद्र Nagpur की ओर से धान की खेती पर दो दिवसीय मानव संसाधन विकास आधारित कार्यक्रम का आयोजन गोंदिया जिले के कृषि विज्ञान केंद्र हिवरा में 11 व 12 अक्टूबर को कार्यक्रम आयोजित किया गया। प्रमुख अतिथि के तौर पर आर डी चौहान, कृषि विज्ञान केंद्र हिवरा गोंदिया और तहसील कृषि अधिकारी डी एल तुमड़ाम उपस्थित थे। चौहान ने धान के एकात्मिक कीट व्यवस्थापन के बारे में तथा आरसीआई पीएमसी कार्यालय के प्रमुख डॉक्टर ए के बोहरिया उपनिदेशक कीट विज्ञान ने किसानों तथा पेस्टिसाइड डीलरों का के बारे में विशेष ध्यान आकर्षित किया। टिड्डी नियंत्रण पर भी व्याख्यान दिया और बताया कि आईपीएम की चार विधियों के बारे में, जैसे कि नंबर एक व्यावहारिक पद्धति, दो यांत्रिक पद्धति, तीन जैविक पद्धति, चार रासायनिक पद्धति को किसानों के स्तर पर लागू करवाना है, जिसके दौरान यह बताया गया कि खेत में जब ज़रूरत हो उसी समय रासायनिक कीटनाशकों का उपयोग करें, जिससे किसानों को अनेक फायदे होंगे, फसल की लागत में कमी होगी, वातावरण प्रदूषण कम होगा और मानव संबंधित रोग कम होंगे। प्रगति राजस्थानी महिला मंडल द्वारा नवनिर्मित श्रीमती तुलसी देवी राम रतन सारडा प्रगति भवन महासभा के सभापति श्यामजी सोनी, महामंत्री संदीप काबरा, उपसभापति त्रिभुवन काबरा, संयुक्त मंत्री विजय राठी, कार्यालय मंत्री नारायण राठी, प्रदेश अध्यक्ष रमेश चांडक, प्रदेश मंत्री राम हेड़ा, युवा संगठन अध्यक्ष रमेश काल्या, उपाध्यक्ष शरद सोनी के आगमन से आह्लादित हुआ। भवन अध्यक्ष श्रीमती सरला सोमानी ने अपने स्वागत भाषण में सभी का स्वागत करते हुए भवन एवं उसमें चलने वाली सभी गतिविधियों जैसे प्रगति चैरिटेबल मेडिकल सेंटर, जहां अल्प दरों में फिजियोथेरेपी, सुजोक, एक्यूप्रेशर, पैथोलॉजी सेवाएं आदि का विस्तृत विवरण दिया। यहाँ उपरोक्त सेवाएं प्रदान की जाती है। उन्होंने बताया कि प्रगति महिला उद्योग के तहत हाथ के बने शुद्ध प्रगति मसलों का निर्माण यहाँ पर किया जाता है। इसके साथ ही उन्होंने सुपर सिक्सटी क्लब प्रगति सभागृह की जानकारी भी अखिल भारतीय माहेश्वरी महासभा के पदाधिकारियों को प्रदान की। सभी सम्मानित पदाधिकारियों ने कोरोना संक्रमण के काल में अल्प समय में बनाए गए इस सुंदर प्रगति भवन और उसके अंतर्गत चलने वाले सभी कार्यों की मुक्त कंठ से प्रशंसा की। महासभा के महामंत्री संदीप काबरा ने अपने उद्बोधन में आगे किस तरह कार्य करना चाहिए, इस पर बहुत अच्छा मार्गदर्शन दिया। राष्ट्रवादी विद्यार्थी कांग्रेस के शहर अध्यक्ष रवि पराते के नेतृत्व में सतरंजीपुरा जोन मनपा कार्यालय में जनता की समस्याओं को लेकर धरना आंदोलन किया गया। रवि पराते ने बताया कि भाजपा ने पिछले चुनाव में अपने वचननामा में वादा किया था कि Nagpur शहर को ओसीडब्ल्यू के माध्यम से 24 बाय सात की योजना के अंतर्गत पूरे शहर को 24 घंटे पानी देंगे, लेकिन इस योजना का लाभ सिर्फ सिविल लाइंस जैसे एरिया में ही दिया जा रहा है। पराते ने सवाल किया कि फिर तांडापेट, नाइक तालाब, बारसे नगर, बांग्लादेश परिसर में रहने वाले नागरिकों के साथ भेदभाव क्यों किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि तांडापेट में नालों से गटर का पानी आता हुआ देख मनपा कार्यालय में परिसर के नागरिक आक्रोश जताते हुए दिखे। पराते ने आंदोलन करते वक्त चेतावनी दी है कि प्रभाग 20 में 24 बाय सात योजना के माध्यम से स्वच्छ और 24 घंटे पानी नहीं दिया गया तो ओसीडब्ल्यू के विरोध में जल त्याग आंदोलन शुरू करेंगे। राष्ट्रवादी विद्यार्थी कांग्रेस द्वारा किए गए इस आंदोलन में श्रीकांत श्रीवनकर, अशोक काटले, विशाल खांडेकर, मिलिंद मानापुरे, स्वप्निल अहिरकर, अमित दुबे, ज्योति लिंगायत, भारती गायधने, सुकेशनी नारनवरे, संगीता खोबरागड़े, राजू जैन, रोशन बारसे, जीतू यादव, मंगेश गाटीबांदे, सतीश पराते आदि उपस्थित थे। भारत गौरव आचार्य श्री पुलक सागर महाराज जी शरणम महातीर्थ पर आज मोक्ष मार्ग पर आगे बढ़ने हेतु तीन दीक्षार्थियों को जैनेश्वरी दीक्षा प्रदान करेंगे। पुलक जनचेतना मंच के राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष डॉक्टर ऋचा जैन ने बताया कि अनेक ब्रह्मचारी भाइयों श्रावकों ने आचार्य श्री पुलक सागर महाराज से दीक्षा चाही थी, जिस पर तीन दीक्षार्थियों को दशहरा पर जैनेश्वरी दीक्षा दी जाएगी। मोक्ष मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए जैनेश्वरी दीक्षा का अवसर पाने वाले दीक्षार्थी यथा बाल ब्रह्मचारी प्रदीप भैया भीलवाड़ा राजस्थान, ब्रह्मचारी सुभाष भैया बरगी नगर जबलपुर व ब्रह्मचारी विजय भैया बरगी नगर जबलपुर है। आचार्य श्री की प्रेरणा से निर्मित जिन शरणाम महातीर्थ पर महा अतिशयकारी श्री आदिनाथ भगवान के समक्ष दीक्षा प्रदान की जा रही है। इस अवसर पर देश भर के हजारों गुरु भक्त उपस्थित होकर दीक्षार्थियों के पुण्य की अनुमोदना कर पुण्य अर्जित करेंगे। पवित्र दीक्षा भूमि परिसर में पैंसठवें धम्मचक्र प्रवर्तन दिन के अवसर पर बौद्ध धर्म के प्रतीक धम्मध्वज का ध्वजारोहण किया गया। इस अवसर पर भंते आर्य नागार्जुन सुरई ससाई, नाग दीपंकर डॉक्टर सुधीर फुलझेले, विलास गजघाटे, आनंद फुलझेले, नामदेव सुटे, डॉक्टर चंद्रशेखर मेश्राम, डॉक्टर प्रदीप आगलावे, प्राचार्य डॉक्टर भुवनेश्वरी मेहरे, डॉक्टर एपी जोशी, समता सैनिक दल के कमांडर पृथ्वीराज मोटघरे, भिक्खू गण, समता सैनिक दल के सदस्य, सैनिक राष्ट्रीय सेवा योजना के डॉक्टर रविंद्र तिरपुड़े, मधुकर राव मेश्राम, चंद्रहास सुटे, भूपेश वरहाड़े, शरद मेश्राम, सतीश रामटेके, प्रसन्ना मुल, प्रमोद गेडाम, देवांची रंगारी, बबलू दखने और भुवनित परिवार के चयनित सदस्य उपस्थित थे। Nagpur की भूमि पर स्थित पवित्र दीक्षा भूमि पर 14 अक्टूबर 1956 को परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के विचारों की ऊर्जा, मानवता के विचार, बौद्ध धर्म के सिद्धांतों से आकर्षित होकर केवल राज्य या देश से ही नहीं बल्कि पूरे विश्व से लाखों श्रद्धालुओं ने इस पवित्र भूमि पर आकर बौद्ध धर्म अपनाया। हर साल धम्मचक्र प्रवर्तन दिन पर लाखों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं। दुर्भाग्य से पिछले दो साल से देश में कोरोना महामारी के प्रकोप के चलते दीक्षा भूमि स्मारक समिति ने श्रद्धालुओं और बाबा साहेब के अनुयायियों को इस पवित्र दीक्षा भूमि में आकर दर्शन न करने की अपील की थी। श्रद्धालुओं ने इस आह्वान का अच्छा प्रतिसाद दिया। इसके लिए स्मारक समिति ने उनका आभार माना है।
पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने हाल ही में कोराडी स्थित महालक्ष्मी जगदम्बा देवस्थान का दौरा किया। उन्होंने मंदिर क्षेत्र में जिला व पुलिस प्रशासन द्वारा उठाए गए एहतियाती कदमों की भी समीक्षा की। इस अवसर पर जिलाधिकारी विमला आर, विशेष पुलिस महानिरीक्षक नवीन चंद्र रेड्डी, Nagpur सुधार प्रन्यास के अध्यक्ष मनोज कुमार सूर्यवंशी, पुलिस अधीक्षक विजय कुमार मगर, उपायुक्त मनीष कलवानिया, जिला परिषद के उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी अनिल काइट, पूर्व मंत्री सतीश चतुर्वेदी आदि उपस्थित थे। पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने कोराडी देवस्थान क्षेत्र के पुलिस नियंत्रण कक्ष में लगे सीसीटीवी सिस्टम, कोविड टीकाकरण केंद्र आदि सुविधाओं का जायजा लिया। जन स्वास्थ्य विभाग, जिला परिषद और कोराडी पावर स्टेशन की संयुक्त पहल से 7 से 14 अक्टूबर तक निशुल्क कोविड टीकाकरण शिविर का आयोजन किया गया है। इस शिविर में पाँच सौ चौरानवे लोगों का टीकाकरण कराया गया। विजयादशमी के मौके पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ प्रमुख मोहन भागवत ने शहर के आरएसएस मुख्यालय में विभिन्न मुद्दों पर मार्गदर्शन किया। इस दौरान उन्होंने आतंकवाद, पाकिस्तान और चीन पर निशाना साधा। जम्मू कश्मीर में फिर से टारगेट किलिंग शुरू होने पर चिंता जताई और जनसंख्या नीति पर नसीहत दी। साथ ही इस बात पर जोर दिया कि हिंदुओं को संगठित होने की जरूरत है। संघ प्रमुख ने कहा कि वर्ष 1951 से 2011 के बीच जनसंख्या वृद्धि दर में भारी अंतर के कारण देश की जनसंख्या में जहां भारत में उत्पन्न मत पंथों की अनुयायियों का अनुपात 88% से घटकर तिरासी दशमलव आठ प्रतिशत ही रह गया है। जनसंख्या के असंतुलन पर चिंता जताते हुए उन्होंने कहा कि देश में जनसंख्या नीति होनी चाहिए। हमें लगता है कि इस बारे में एक बार फिर विचार करना चाहिए। अभी भारत युवाओं का देश है। 30 साल के बाद ये सब बूढ़े बनेंगे, तब इन्हें खिलाने के लिए भी हाथ लगेंगे और उसके लिए काम करने वाले कितने लगेंगे। इन दोनों बातों पर विचार करना होगा। अगर हम इतना बढ़ेंगे तो पर्यावरण कितना झेल पाएगा। 50 साल आगे तक विचार करके रणनीति बनानी चाहिए, भागवत ने कहा। मध्य रेल के Nagpur मंडल द्वारा किसानों एवं व्यापारियों के हित में चलाई जाने वाली किसान रेल इस वर्ष Nagpur मंडल के वरुड़ तथा गोदनी स्टेशन से संतरा लदान हेतु चलाई जाने वाली है। Nagpur मंडल से इस वर्ष दो किसान रेल चलाई जाने वाली है। पहली गोदनी से आदर्श नगर दिल्ली दिनांक 20 अक्टूबर से प्रत्येक बुधवार को एवं दूसरी वारुड से शालीमार के लिए दिनांक 24 अक्टूबर से प्रत्येक रविवार को चलाई जाएगी। यह किसान रेल नियमित रूप से हफ्ते में एक दिन ऊपर दिए गए स्केड्यूल अनुसार चलाई जाने वाली है एवं इस किसान रेल में ministry of food processing industries विभाग द्वारा डायरेक्ट सब्सिडी दी जाने वाली है, जो कि मूल भाड़े के 50% रहेगी। इससे किसानों द्वारा रेलवे से भेजे जाने वाले संतरा परिवहन हेतु काफी कम भाड़ा लगने वाला है। पिछले वर्ष Nagpur मंडल से किसान रेल में लगभग 7000 टन संतरे का लदान तथा रेलवे को इससे करीब 2 करोड़ 50 लाख का राजस्व प्राप्त हुआ, जिसमें किसानों एवं व्यापारियों को करीब 1 करोड़ का डायरेक्ट सब्सिडी दी गई।
जिससे किसानों को अच्छा लाभ मिला और रेलवे को अच्छा प्रोत्साहन भी मिला। इस वर्ष भी सभी किसानों से रेलवे द्वारा अपील की जा रही है कि इस वर्ष भी इस सुविधा का लाभ उठाए। राज्य सरकार ने स्कूल कॉलेजों को दोबारा शुरू करने का फैसला लिया है। यह तमाम शैक्षणिक प्रतिष्ठान covid 19 महामारी के चलते बंद थे। इस बारे में Nagpur शहर के सभी प्रकार के कॉलेजों और स्कूलों में नियमित रूप से क्लासेस शुरू करने के संबंध में मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने गुरुवार को एक विस्तृत आदेश जारी किया। इन गाइडलाइन के अनुसार कॉलेज शुरू किए जा सकते हैं। कॉलेजों को 20 अक्टूबर से शुरू करने की अनुमति राज्य सरकार की ओर से मिली है। 50% या उससे अधिक उपस्थिति वाले कॉलेजों और स्कूलों की कक्षाएं शुरू करने के संबंध में विश्वविद्यालय स्थानीय प्रशासन के परामर्श से अपने स्तर पर निर्णय ले सकते हैं। 18 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के छात्र जिन्होंने कोविड वैक्सीन की 2 डोज ली है, वे व्यक्तिगत रूप से विश्वविद्यालय और कॉलेज में क्लासेस में उपस्थित हो सकेंगे। कोविड प्रबंधन पर राष्ट्रीय महाविद्यालय कार्यस्थलों पर अतिरिक्त निर्देश, राज्य सरकार द्वारा समय-समय पर जारी दिशा निर्देश या मानक प्रक्रिया के साथ-साथ विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा समय-समय पर जारी दिशा निर्देश कॉलेजों और स्कूलों पर लागू होंगे। जो छात्र कॉलेज में उपस्थित नहीं हो पाएंगे, उनके लिए कॉलेज या स्कूल प्रशासन को ऑनलाइन शिक्षा प्रदान करना अनिवार्य होगा। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी Nagpur शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे के मार्गदर्शन में एवं मध्य Nagpur राकापा अध्यक्ष रिजवान अंसारी और उत्तर Nagpur अध्यक्ष महेंद्र भांगे के नेतृत्व में 14 अक्टूबर को धम्मचक्र प्रवर्तन दिन के उपलक्ष्य में संविधान चौक पर महामानव डॉक्टर भीमराव बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा को माल्यार्पण करके अभिवादन किया। मध्य Nagpur अध्यक्ष रिजवान अंसारी ने पदाधिकारियों को संबोधित करते हुए कहा कि धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस बौद्ध धर्म के सभी अनुयायियों के लिए एक महत्वपूर्ण पर्व है, क्योंकि 14 अक्टूबर 1956 को संविधान के रचयिता डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने धर्म परिवर्तन करके बौद्ध धर्म को 6 लाख अनुयायियों के साथ अपनाए थे। वह धर्म परिवर्तन के द्वारा जाति व्यवस्था पर आधारित भेदभाव को खत्म करना चाहते थे। उनके जीवन पर सभी वक्ताओं ने अपने-अपने विचार रखे। इस अवसर पर प्रदेश महासचिव वर्षा शामकुले, सुनील लांजेवार, शेखर पाटिल, हेमंत भोतमांगे, इसराइल अंसारी, नागेश वानखेड़े, मोहसिन शाही, रियाज खान, ज्योति लिंगायत, नसीम अख्तर, नईम अंसारी, प्रमोद जोंधड़े आदि कई पदाधिकारियों का समावेश था। थैलेसीमिया व सिकल सेल सेंटर जरीपटका Nagpur द्वारा थैलेसीमिया व सिकल सेल इन बीमारियों के लिए जागरूकता मुहिम की शुरुआत आज शाम 6:30 बजे की जा रही है। इस आयोजन का उद्घाटन रामदास आठवले, केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री, भारत सरकार के हस्ते होगा।
थैलेसीमिया व सिकल सेल सेंटर जरीपटका Nagpur के संचालक डॉक्टर विकी रघुवानी ने बताया कि थैलेसीमिया व सिकल सेल अनुवांशिक बीमारियां हैं। यह बीमारियां अनुसूचित जाति और जनजाति में अधिक मात्रा में पाई जाती है और उन्हें पूर्ण रूप से रोका जा सकता है। इसके लिए इन बीमारियों के बारे में लोगों तक जागरूकता पहुंचाना बहुत आवश्यक है। इस उद्देश्य से इस उपक्रम की शुरुआत की जा रही है। इस अवसर पर थैलेसीमिया व सिकल सेल के रोगियों के लिए एक व्याख्यान का आयोजन भी किया गया है। मोतीबाग कार्यालय दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे में डॉक्टर आम्बेडकर जयंती समारोह समिति की ओर से पैंसठवां धम्मचक्र प्रवर्तन दिन हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। इस अवसर पर बाबा साहेब के तैल चित्र पर कर्मशाला के अधिकारियों कर्मचारियों ने माल्यार्पण पर पंचशील त्रिशरण की प्रार्थना की। इस अवसर पर सभी ने मिठाई प्रसाद ग्रहण की। सफलतार्थ मुख्य कारखाना प्रबंधक ललित धुरंधर, उप मुख्य यांत्रिक अभियंता निखिलेश पवार, आकाश पाटिल, अमरेश कुमार शुक्ला, जयप्रकाश स्वामी, डॉक्टर कमल छाबरानी की विशेष उपस्थिति रही। FII federation of Indian industry ने प्रसिद्ध उद्योगपति और सामाजिक उद्यमी अमिताभ निगम को IT समिति के राष्ट्रीय सदस्य और विदर्भ क्षेत्र के समन्वयक के रूप में नियुक्त किया है। अमिताभ निगम ने एफआईआई के संस्थापक और महानिदेशक दीपक जैन को उन पर विश्वास करने और उन्हें विदर्भ क्षेत्र में एफआईआई विकसित करने की जिम्मेदारी सौंपने के लिए धन्यवाद दिया। अमिताभ निगम की नियुक्ति विदर्भ क्षेत्र के लिए एक बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि एफआईआई 50 से अधिक देशों में व्यापक नेटवर्क के साथ अग्रणी अंतर्राष्ट्रीय उद्योग संघ में से एक है। अमिताभ निगम ने कहा कि उनका मुख्य जोर वैश्विक स्तर पर एक औद्योगिक अवसर क्षेत्र के रूप में ब्रांड विदर्भ का निर्माण करना होगा। वे क्षेत्रीय उद्यमिता में अभूतपूर्व परिवर्तन लाने के लिए एक मजबूत टीम का निर्माण करेंगे और उद्योगों के लिए विदर्भ में एक व्यापक वातावरण तैयार करेंगे। साथ ही विदर्भ क्षेत्र में संचालित विभिन्न उद्योगों के लिए लंबे समय से लंबित मांगों और मुद्दों को हल करना उनका मूल लक्ष्य होगा। कैमिट अध्यक्ष दीपेन अग्रवाल, एनवीसीसी के अध्यक्ष अश्विन मिहाड़िया और विदर्भ के सभी प्रमुख उद्योग और व्यापार संघों ने अमिताभ निगम को उनकी नियुक्ति पर बधाई दी। सामुदायिक सेवा को गहरा करने के अपने निरंतर प्रयास में एमजी मोटर इंडिया ने आठ और convert Hector ambulance charitable institutions को सौंपी है। इस अवसर पर नितिन गडकरी, भारत के सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री मौजूद रहे। आधुनिक जीवन रक्षक प्रणालियों से लैस आठ एम्बुलेंस श्री शांति गणेशोत्सव मंडल, हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट, स्वर्गीय लक्ष्मणराव मानकर ट्रस्ट, गांधी उद्यान योग मंडल, माँ भारती बहुउद्देशीय संस्था, कौटिल्य ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था, संस्कार संस्था को सौंप दी गई।
एमजी मोटर इंडिया ने अब तक देश भर के चैरिटेबल संस्थानों को 24 एंबुलेंस प्रदान की है। यह पहल कार निर्माता के एमजी सेवा कार्यक्रम का हिस्सा है, जो समुदायों की सेवा के लिए समर्पित है। एंबुलेंस हैंडओवर कार्यक्रम में नितिन गडकरी ने कहा, एमजी मोटर इंडिया ने लोगों को चिकित्सा देखभाल प्रदान करने की क्षमताओं को बढ़ाने के हमारे मिशन को लगातार और निरंतर समर्थन दिया है। यह पहल क्षेत्र के कमजोर वर्ग के लिए चिकित्सा देखभाल को सुलभ बनाने की दिशा में एक बड़ा कदम साबित होगी। हमारा मानना है कि यह कदम अन्य संगठनों को भी इसी तरह के रास्ते पर चलने के लिए प्रेरित करेगा और हमें एक साथ अधिक मजबूत स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे का निर्माण करने में मदद करेगा। वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त पंकज चूक, रेलवे सुरक्षा बल दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे Nagpur के मार्गदर्शन में एवं एसडी देशपांडे सहायक सुरक्षा आयुक्त Nagpur के दिशा निर्देशन में रेलवे स्टेशन गोंदिया में समय 12 बजे से 1 बजे तक रेलवे सुरक्षा बल पोस्ट गोंदिया एवं शासकीय रेल पुलिस गोंदिया के द्वारा संयुक्त रूप से अपने दल बल के साथ रेल स्टेशन एवं ट्रेनों में होने वाली आगजनी को नियंत्रित करना तथा रेल स्टेशन परिसर में होने वाले आगजनी एवं आपातकालीन घटना दुर्घटना को नियंत्रित करने हेतु मॉक ड्रिल किया गया। मॉक ड्रिल के दौरान प्लेटफॉर्म तथा रेल परिक्षेत्र में असामाजिक तत्वों को काबू करने एवं आगजनी की घटना के समय फायर फाइटिंग से संबंधित जानकारी से भी बल सदस्यों को अवगत कराया गया तथा फायर फाइटिंग का मॉक ड्रिल भी लिया गया। उक्त मॉक ड्रिल में प्रभारी निरीक्षक रेसू पोस्ट गोंदिया नंद बहादुर एवं रेलवे सुरक्षा बल के सदस्यों तथा प्रभारी निरीक्षक शासकीय रेल पुलिस गोंदिया अनिता खेड़कर एवं कर्मचारी, विशेष आसूचना शाखा रेलवे सुरक्षा बल गोंदिया के एस के साहू व बल सदस्य तथा अन्य रेल कर्मचारी उपस्थित रहे। साथ ही साथ यात्रियों में होने वाली घटना दुर्घटना के संबंध में जागरूकता अभियान भी चलाया गया। दादा साहेब कुंभारे परिसर में गुरुवार को पैंसठ धम्मचक्र प्रवर्तन दिन पर विश्व विख्यात ड्रैगन पैलेस टेम्पल में दो दिवसीय धम्मचक्र प्रवर्तन दिन का उद्घाटन गुरुवार को ड्रैगन पैलेस टेम्पल की प्रमुख व पूर्व राज्य मंत्री एडवोकेट सुलेखा कुंभारे की अध्यक्षता में भदंत ज्ञान ज्योति महाथेरो के हाथों दीप प्रज्वलित कर किया गया। धम्मचक्र प्रवर्तन दिन पर भिक्षु संघ की प्रमुख उपस्थिति में विशेष बुद्ध वंदना के साथ उपासक उपासिका को भिक्षु संघ द्वारा धम्म देशना दी गई। वहीं भिक्षु व भिक्षुनी संघ को ड्रैगन पैलेस टेम्पल की प्रमुख व ओगावा सोसाइटी की अध्यक्षा एडवोकेट सुलेखा कुंभारे की ओर से कठिन चीवरदान व जीवन दान दिया गया। पश्चात कर्मवीर दादा साहेब कुंभारे के उनतालीसवें स्मृति दिन पर दादा साहेब कुंभारे की प्रतिमा को एडवोकेट सुलेखा कुंभारे के हस्ते माल्यार्पण कर अभिवादन किया गया। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के जीवन पर आधारित स्पर्धा परीक्षा का आयोजन भी किया गया, जिसमें विजेताओं को आज पुरस्कृत कर सम्मानित किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि धम्मचक्र प्रवर्तन का मुख्य कार्यक्रम आज सुबह आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी, विरोधी पक्ष नेता व पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, केंद्रीय सामाजिक व अधिकारिता राज्य मंत्री रामदास आठवले, पूर्व सांसद विजय दर्डा, पूर्व पालक मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले, विधायक टेकचंद सावरकर प्रमुखता से उपस्थित है।
तो Nagpur हलचल में आज के लिए इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।